जी अस्सलाम वालेकुम, मैं अमरीन खान हूँ और आज मैं आपको बताऊंगी कि ऑफिस का जो एक्सेल है वो हमने स्टार्ट किया है। तो आज इसका मेरा दूसरा लेक्चर है, ठीक है। तो हम चलते हैं फिर जो हमने टेबल बनाया था उसके आ, वो मैं आपको दिखाती हूँ। एक्सेल के ऊपर हमने टेबल क्रिएट किया था जिसमें कुछ स्टूडेंट्स के स्टूडेंट्स के मार्क्स थे, ठीक है, उन डिफरेंट सब्जेक्ट्स में उनकी परसेंटेज निकाली, उनकी परसेंटेज नहीं सॉरी उनका हमने हाँ हाँ यस उनका सम किया था मार्क्स का और उसकी परसेंटेज हमने निकाली थी। ये देखिए हम ऑन करते हैं स्टूडेंट टेबल, ये वाली, ठीक है। ये देखें जी, ये हमने निकाली, इनके स्टूडेंट्स के नेम्स थे, सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, मार्क्स उनके ये आए थे। अली के सारे सब्जेक्ट्स में मार्क्स जो हैं वो ये हैं टोटल, ठीक है, इंडिविजुअली उसके सब्जेक्ट में ये है, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी, फिजिक्स। अहमद के ये हैं सारे मार्क्स, टोटल मार्क्स उसके 471 है, माहीन के 423 हैं, उज़मा के 452, इस तरह सबके हैं ये, ठीक है, मार्क्स। तो अब ये, अब आप ये देखें कि मैंने उसकी फिर परसेंटेज, ये सब्जेक्ट्स है, मैंने उसकी परसेंटेज निकाली थी। परसेंटेज का ये जो पोर्शन है ये थोड़ा ऊपर हुआ हुआ है, ठीक है, तो हम इसको ऐसे करके हम सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, और मैं इसको यहाँ से ड्रैग करके नीचे ले आऊंगी। ये देखें यहाँ से पकड़ के ना, ये जब प्लस का निशान ये आ जाता है ना, एरोज वाला आ जाता है आइकन, तो एरो वाला जब मार्क आएगा तो उस वक्त आपने इसको नीचे करके यहाँ से पकड़ के इसको नीचे मैंने कर दिया, ठीक है, अब ये हो गया। अच्छा, अब ये टेबल है, इसको मैंने बॉर्डर्स लगाने हैं, तो आप ये याद रखें बात कि पहले हमेशा इसको सिलेक्ट, ये नहीं कि मैं बॉर्डर लगाने के लिए मैं इधर से इसको करके मैं तो जी बॉर्डर फर्ज करें मैं इधर यूं करती हूँ, और ये कौन सा वाला लें हम, लेफ्ट बॉर्डर है, राइट बॉर्डर है, टॉप पे बॉर्डर लग जाएगा, बॉटम पे बॉर्डर लग जाएगा, ऑल बॉर्डर्स, ठीक है ना, ये वाला मुझे चाहिए चारों तरफ बॉर्डर लग जाए उसके। अगर मैं और बॉर्डर पे करती हूँ तो देखें कुछ भी नहीं हुआ, बॉर्डर नहीं लगा ना। इसका मतलब है कि पहले हम किसी भी चीज पे कुछ अप्लाई करने के लिए ना, पहले उसको हम क्या करते हैं, एक मिनट, पहले उसको हम करेंगे सिलेक्ट, इस पूरे चीज को हमने किया सिलेक्ट, ठीक है। अब हम जाएंगे और इसको बताएंगे कि भाई जो हमने सिलेक्ट किया है उसके ऊपर तुमने लगाना है बॉर्डर।
अब देखें उसने बॉर्डर लगाया, ठीक है। तो पहले सिलेक्ट होगा और फिर उसके ऊपर बॉर्डर लगेगा। अच्छा, ये तो हो गई पहली बात। अच्छा, अब हम क्या करते हैं कि मैं एक और आपको यहाँ पे हम एक और टेबल क्रिएट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम करते हैं, मैं लिखती हूँ यहाँ पे सीरियल एस आर, आर इसका स्मॉल होता है, सीरियल हम करेंगे वन टू टू थ्री, ठीक है। थ्री करके इसको ऐसे, अब मैं यहाँ से पकड़ के इसको, अगर मैं इस पूरे को पहले हम सिलेक्ट करते हैं, इसको पकड़ के अगर मैं ड्रैग करूं नीचे तक, ये देखें ये कहाँ तक करना है मैंने, टेन तक, टेन है ना, या कितने करने हैं, हाँ टेन तक कर लेते हैं, ठीक है। टेन तक, ये देखें नीचे टेन का आ रहा है, जहाँ पे मेरे प्लस का निशान है उसके साथ वो टेन लिखा लिख रहा है। क्यों? इसकी वजह यह है कि जब मैंने वन टू थ्री किया तो इस पता चल गया कि वन टू थ्री के बाद मैं टेन तक मैंने जाना है, ठीक है। तो मतलब कि एक्सेल को पता चल गया, कंप्यूटर को पता चल गया, फॉर्मूले के मुताबिक वो इसको नीचे ड्रैग करता जाएगा और लिख लेगा। ये देखें, ठीक है ना, अलेवन तक उसने लिख दिया। चलिए अलेवन ले लेते हैं, ठीक है। अच्छा, एक हो गई ये बात। यहाँ पर हम इसको सेंटर में करना चाह रहे हैं, इसको, इस चीज को हमने सेंटर में करना है इनको, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए सेंटर, ये हो गया सेंटर। सीरियल को सेंटर करना है, ये सीरियल भी सेंटर हो गया। नेक्स्ट क्या करना है, प्रोडक्ट। एक कंपनी का, कंपनी का नेम हम ऊपर लिखते हैं, कंपनी का नेम यहाँ पे लिखते हैं <clears throat> ABC company, ABC <clears throat> company नी, ठीक है, एबीसी कंपनी आ गई। Company sales, S A L E S, sales. इस कंपनी की जो सेल्स है ना वो हम फाइंड आउट कर रहे हैं, एक्सक्यूज मी, ठीक है। अच्छा, इस कंपनी के जो सेल्स है ये हम ने किया, देखें हम कर लेते हैं, चलो ब्लू में करते हैं, ठीक है। ये ब्लू लिख दिया, कर दिया मैंने। अब देखें यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा और हाईलाइट करती हूँ, येलो, इसको इसको करके मैं चाह रही हूँ कि ये येलो हो जाए थोड़ा सा और ऐसे, ठीक है, येलो हो गया। अब ये देखें नजर आ रहा है। चलें जी, अब ये करते हैं हम प्रोडक्ट, कंपनी की जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट हो गई कंपनी की, ठीक है। प्रोडक्ट में हम क्या लगाएंगे, कंपनी, कंपनी के पास है जो प्रोडक्ट्स हैं कंपनी की, जो कंपनी बनाती है, ऑयल बनाती है, सोप बनाती है, टिश्यू पेपर का टिश्यू पेपर बनाती है, ठीक है, टिश्यू पेपर, टिश्यू पेपर हो गया। फिर बनाती है जी फेस वॉश, फेस वॉश, ठीक है। फिर बनाती है जी सोप तो हो गया था, फिर बनाती है डिश वॉशर, ठीक है, डिश वॉशर। अच्छा, फिर बनाती है जी शैम्पू, फिर बनाती है, फिर क्या बनाती है, फ्लोर क्लीनर। अच्छा, फिर बनाती है जी, और क्या बनाती है, परफ्यूम, परफ्यूम बनाती है, परफ्यूम। फिर बनाती है जी, और क्या बनाती है, ऑयल होता है, हेयर ऑयल बनाती है, हेयर ऑयल, ठीक है। हेयर सीरम बनाती है, हेयर सीरम, ठीक है, ये देखिए हेयर सीरम। और फिर बनाते हैं जी toothpaste, tooth S T T toothpaste. अच्छा, अब तो ये हो गया। अच्छा, अब हम इसके करेंगे यहाँ पे प्राइस, ये हो जाएगी इसकी प्राइस, हम करते हैं P R I C E price, ठीक है। प्राइस में हम लिखेंगे इसकी प्राइस है जी थ्री फाइव डबल जीरो ऑयल की, अच्छा सोप की कर देते हैं जी दो सौ रुपये सोप का, या चलो वन फिफ्टी, चलो दो सौ, ठीक है। टू फिफ्टी का टिश्यू का डब्बा, फेस वॉश है जी एक, ठीक है, फेस वॉश है जी, फेस वॉश भी टू फिफ्टी का। डिश वॉशर है जी वन फिफ्टी, शैम्पू है जी थ्री हंड्रेड, फ्लोर क्लीनर है जी वन एट्टी, परफ्यूम है जी थाउजेंड कर देते हैं, ठीक है। और हेयर ऑयल का क्या करें, हेयर ऑयल, हेयर ऑयल कर देते हैं जी वन फिफ्टी का, चलो जी हेयर ऑयल, ठीक है। हेयर सीरम हम कर देते हैं, थोड़ा सा महंगा होता है, फोर फोर फिफ्टी कर देते हैं hair serum. Toothpaste, toothpaste almost two fifty, इस तरह उसकी प्राइसेस, ठीक है। अच्छा ये तो हो गई प्राइस। अब हम इधर लगाएंगे उसकी क्वांटिटी, क्वांटिटी लिखेंगे Q U A N T I T Y, quantity, quantity में लिखेंगे वन, कोई भी लिख देते हैं, यहाँ पे थ्री कर देते हैं, यहाँ पे टू कर देते हैं, यहाँ पे फोर कर देते हैं, यहाँ पे सिक्स कर देते हैं, यहाँ पर फिर वन कर देते हैं, फिर यहाँ पे थ्री, यहाँ पर एट कर देते हैं, यहाँ पे नाइन, यहाँ पे कर देते हैं टेन, और यहाँ पे कर देते हैं ट्वेल्व, ठीक है। अच्छा अब हमने सेल्स निकालनी है कि सेल्स कितनी हुई। सेल्स हम निकालेंगे पर डे, ठीक है। हम लिखेंगे S A L E S, sales per day, D A Y, ठीक है। ये हो गया सेल्स पर डे। इसको थोड़ा सा ये ना ऐसे करके ऐसे यहां से ये देखो मेरे इसको ये ये ऐसे ही, ओहो ये लाइन को मैं असल में करना चाह रही हूँ, ये वाली लाइन ऐसे ऐसे पकड़ के इसको थोड़ा सा हम ड्रैग, ये ड्रैग नहीं हो रहा, इसका मतलब है कि ये जो ये ड्रैग नहीं हो रहा। चलिए इसको हम पहले बा-, बाद में देखते हैं क्या करना है। अच्छा पहले हम इसकी सेल्स जो है ना वो हम मल्टीप्लाई करेंगे, sales thirty five multiply by one, ठीक है। हम यहाँ पे लिखेंगे इसका formula. Formula हमें स्टार्ट करने के लिए मेजॉरिटी फार्मूले को जब भी आप स्टार्ट करना है आपने is equal to का निशान लगाना है।
कीबोर्ड के ऊपर प्लस और इज इक्वल टू होता है, आपने डायरेक्ट उसके ऊपर प्रेस करना है तो इज इक्वल टू आ जाएगा, ठीक है। इज इक्वल टू आ गया। फिर हमने लिखना है प्राइस, प्राइस कौन सी कितनी है, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के ऊपर हम क्लिक करेंगे थर्टी फाइव, और फिर हम करेंगे शिफ्ट स्टेरिक, ठीक है, शिफ्ट और स्टेरिक प्रेस किया और फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे उसकी ये, और फिर हम करेंगे किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्वांटिटी से। अब मैं क्या करूंगी, एंटर, ये आ गई उसकी प्राइस, ठीक है। इसी तरह इसको भी करके देख लेते हैं। यहाँ पे मैं लगाऊंगी इज इक्वल टू, ठीक है, पहले मैंने किया ये, फिर मैंने शिफ्ट स्टेरिक प्रेस किया, उसके बाद देखिए अब एक बात मैं आपको बताऊं, याद रखें कि ये जो कीबोर्ड के ऊपर आपके दो ऊपर वाला जो एक लो रो है कीबोर्ड की, आपके लैपटॉप की, उसमें जो वन नंबर है, टू है, three four five six up to nine तक, और बल्कि उसके साथ अप टू जीरो तक, नाइन के बाद है जीरो, और उसके बाद माइनस है, और उसके बाद फिर प्लस क्या इज इक्वल टू के साथ टैब्स हैं। ये जो टैब्स हैं इनके ऊपर जो साइन होते हैं, जो ऊपर वन के ऊपर ये एक्सक्लेमेशन का साइन है, ठीक है, टू के ऊपर जो है वो एट द रेट का साइन है, थ्री के ऊपर जो है वो नंबर का साइन है, फोर के ऊपर डॉलर का साइन है, फाइव के ऊपर परसेंटेज है, ठीक है। तो इस तरह सेवन के ऊपर आ, आ, वो एंड है और सो ऑन करके ये प्लस तक, बैक स्पेस से पहले पहले प्लस और इज इक्वल टू का साइन है। तो इसमें जो ऊपर वाले होते हैं ना, उनको आपने अगर अप्लाई करना है, मतलब परसेंटेज को अगर मैंने अप्लाई करना है, या मैंने डॉलर को अप्लाई करना है, लगाना है कहीं, या मैंने एंड लगाना है कहीं, या मैंने स्टेरिक लगाना है यानी कि मल्टीप्लाई लगाना है, या मैंने एट लगाना है, तो उसके लिए पहले मैं शिफ्ट प्रेस करूंगी, फिर वो बटन प्रेस करूंगी, शिफ्ट प्लस वो वाला बटन, स्टेरिक का बटन, ठीक है। अच्छा, इसके ऊपर फिर हमने ये प्रेस किया और एंटर किया, सिक्स हंड्रेड, ठीक है, ये आ गया। अच्छा, अब मैं formula लगाने लगी हूँ इसको, मैं ओहो ऐसे करके नीचे तक ड्रैग करना है, ड्रैग मेरा ना नीचे तक नहीं हुआ, यहाँ तक ड्रैग किया, ठीक है। अब ये फार्मूले के थ्रू उसने पूरा, हमें मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी हर एक को, मैंने यूं किया तो इसको एक्सेल को पता है फार्मूले के उससे वो पूरा उसने नीचे तक मल्टीप्लाई कर करके इसको निकाल दिया खुद ही, ठीक है। ये हो गया सेल्स पर डे।
अच्छा, अब मैं सेल्स की जो टोटल सेल्स हुई है पर डे, मैं इसका, अ, प्ला-, मैं इसका सम निकालना चाहती हूँ, ठीक है। तो इधर हम लिखेंगे, बल्कि थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिखूंगी इसका सम, एस यू एम, सम हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैं उसका सम निकालना चाह रही हूँ, तो हम क्या करेंगे, आप ये देखें, इसको मैंने सेलेक्ट किया और इधर आता है ऑटो सम, ये देखें राइट साइड पे ऊपर की तरफ देखें ऑटो सम। ऑटो सम के पर जैसे ही मैंने प्लस किया, ये, अ, क्लिक किया, उसे formula लगा दिया ऑटोमेटिकली, ठीक है। बस मैं इसको एंटर करूंगी तो इस सारे का ना, इस सारे का वो प्लस कर देगा। ये देखें एंटर जैसे मैंने किया, इन सब का यहाँ से लेके यहाँ तक सेल्स का टोटल सेल्स कितनी हुई है पर डे, टोटल सेल्स एक कंपनी की चौबीस हजार, twenty four thousand one ninety rupees, ठीक है। ये पर डे है रुपीस की। तो ये आ गई उनकी सेल्स। इधर आप रुपीस भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर ओहो, यहाँ इसको पहले मैं सम को ना, पहले मैं हाईलाइट करते हैं, हम कैसे हाईलाइट करें, चले जी इससे हाईलाइट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे रुपीस लिख के ये आ गई अमाउंट, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देते हैं सम, चलिए इसको हम करते हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड को हमने ऐसे लिखना है twenty four thousand one ninety rupees, comma भी लगा सकते हैं, विदाउट कॉमा भी लगा सकते हैं, ठीक है। ये आ गई रुपीस में। इसको हम यहाँ पर, या तो हम यहाँ पर इसको, आ, रुपीस कर देंगे या यहाँ पर हम लिखेंगे रुपीस। इसको हमने सिलेक्ट करके आर, ओहो, आर और एस, रुपीस लिख के, और फिर हम लिखेंगे ट्वेंटी जो इसका सम था, सॉरी इसको हम यूं करेंगे। और अब हम यहाँ पर, यहाँ पे दोबारा ऑटो सम पे जाएंगे, ऐसे करेंगे, ये सिलेक्ट हुआ हुआ है, ऑटो सम करेंगे, ये आ गया, ठीक है। एंटर करेंगे तो ये आ गया। इधर हम रुपीस जो है ना twenty four thousand one ninety rupees, rupees इधर हम नहीं लिख पा रहे, ये क्यों नहीं लिख पा रहे ये भी मैं आपको देख के बताऊंगी क्यों नहीं हम लिख पा रहे इधर रुपीस। वैसे इधर रुपीस होना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम चलें ये मैं आपको इसका हम बाद में इसको करके मैं आपको बताऊंगी। अच्छा, आ, ये तो हो गई रुपीस का, आ, ये जो है रुपीस का लिखना है, तो वो रुपीस इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट अपने लेक्चर में देख के कि रुपीस कैसे लगाना है वो मैं आपको बताऊंगी। अच्छा, सम एक तो हमने ऑटो सम से लगाया, ठीक है। एक और तरीका होता है सम को लगाने का, वो ये होता है कि इधर मैं लिखूंगी सम एस यू एम, ठीक है ना, सम लिखा, इधर मैं लगाऊंगी इसका सम का हमेशा इज इक्वल टू से स्टार्ट करते हैं, सम के बाद इज इक्वल टू किया, उसके बाद फिर ब्रैकेट, छोटी ब्रैकेट स्टार्ट, ठीक है, स्मॉल ब्रैकेट स्टार्ट, वो हम शिफ्ट प्लस स्मॉल ब्रैकेट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जहाँ पे नाइन के ऊपर देखें, नाइन जो टैब है आपका कीबोर्ड के, उसके ऊपर स्मॉल ब्रैकेट है, ओपनिंग ब्रैकेट है और जीरो के ऊपर क्लोजिंग ब्रैकेट है। तो नाइन के ऊपर ओपनिंग ब्रैकेट के ऊपर हम प्रेस करेंगे, नाइन प्रेस करेंगे, शिफ्ट प्लस ओपनिंग ब्रैकेट, उसके बाद हम लिख करेंगे सम का, हम, हम जो है वो इसको हम ऐसे सेलेक्ट करेंगे, ए ओहो यहाँ तक इसको हमने सेलेक्ट किया, ठीक है, शिफ्ट क्लोजिंग ब्रैकेट करके एंटर कर देंगे। ओहो ये तो नहीं आया, इसका मतलब है कि कोई हमने गलती की है। गलती क्या हो सकती है? उसका गलती ये है हमारी कि इज इक्वल टू सम करके सेल्स को ऊपर इसको हमने ऐसे करना है कि हम, ओहो देखे ना मैं वो formula ही गलत लगा रही हूँ, कितनी मेरी बेवकूफ़ी है, formula मैंने गलत लगा रही हूँ सम का। ये देखें हमने यहाँ पर हमने सम का formula क्या लगाया था, इधर जब हमने सम किया था, एक मिनट इधर मैं, ये देखें सम का formula था इज इक्वल टू के बाद सम लिखा था, ठीक है ना, ये ऊपर देखें इज इक्वल टू के बाद सम और फिर सारों को ब्रैकेट क्लोज, ब्रैकेट ओपनिंग है, ब्रैकेट सारे सेलेक्ट करके ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। और यहाँ पर मैंने क्या किया है, ये यहाँ पर क्या गलती हो गई मुझसे, सम को मैंने पहले लिख दिया है, ठीक है, इज इक्वल टू को मैं बाद में लिख रही हूँ। ये देखें हम अब हम गलती अपने हमने पकड़ ली अपनी। ये देखें अब मैं करूंगी is equal to, is equal to लिख के और फिर मैं लिखूंगी सम एस U M sum लिख के अब इज इक्वल टू सम और फिर शिफ्ट क्लोजिंग ब्रैकेट स्टार्ट। अब मैं यहाँ से लेके पूरे ये जो है ना ये नीचे तक, यहाँ तक ये किया, क्लोजिंग शिफ्ट क्लोजिंग ब्रैकेट, पहले ओपनिंग ब्रैकेट थी, शिफ्ट ओपनिंग ब्रैकेट ये थी, शिफ्ट क्लोजिंग ब्रैकेट और अब एंटर। ये देखें ये आ गई हमारा वो वाला सम आ गया ये, ठीक है, जो हमने इस फॉर्मूले से निकाला था, दूसरे वाले फॉर्मूले से निकाला। ये देखें इस फॉर्मूले इसके ऊपर लिखा तो उसने ये बता दिया कि is equal to sum, is equal to करके पहले इज इक्वल टू का निशान होता है, फिर हम सम लिखते हैं और फिर क्लोजिंग। ये, ये तरीका होता है। और एक तरीका होता है कि आप उसके ऊपर आप क्लिक करें, इसके ऊपर जहाँ पे आपने सम लगाना है इसके ऊपर क्लिक करके इस ब्लॉक के ऊपर, और फिर आप चले जाएं ऑटो सम के ऊपर। जैसे ही मैं ऑटो सम प्रेस करूंगी यहाँ पर वो, अ, यहाँ पर इसको ड्रैग कर, इसको सेलेक्ट नहीं करते, इसको सिलेक्ट नहीं करते। जब हम, एक्सक्यूज मी, जब हम ऑटो सम करते हैं ना तो हमें इसको ऐसे सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं होती, सिर्फ हमने इसके ऊपर सिलेक्ट, सिलेक्ट करना है, जिस ब्लॉक के ऊपर हमने ऑटो सम लगाना है उसके, उसको सिलेक्ट करते हैं और बस ये ऑटो सम पे क्लिक कर देते हैं तो ये आ जाता है। लेकिन अगर हमने दूसरे तरीके से सम निकालना है इस तरीके से, ठीक है, तो उस, उसका तरीका यहाँ पे हम लिख देंगे सम एस यू एम, ठीक है ना। हम यहाँ पे, हम इसको भी हम येलो कर देते हैं, ये वाला भी येलो, इसको भी तरीके से यहाँ पर ए, और येलो नहीं है, सॉरी, ये कौन सा कलर है, ऑरेंज, ठीक है। इसको सम ये एक ये तरीके से निकला, एक सम इस तरीके से निकला। ये दो तरीके हैं सम को निकालने वाले, ठीक है। ये देखें इस तरीके से भी सम निकला है, ये उसका स-, अ, formula है, ये आपको बता रहा है ऊपर कि इस तरीके से हमने निकाला है, और एक ये बता रहा है कि हमने इस तरीके से निकाला है, ठीक है ना। इस तरह सम करके ऐसे भी निकाल सकते हैं और ऐसे भी निकाल सकते हैं ऑटो सम करके। वो ऑटो सम हमने इस तरह, इस तरह निकाला था, वो हमने सिर्फ इसके ऊपर क्लिक करके ऑटो सम इसके ऊपर प्रेस किया था तो वो सम आ गया था, ठीक है। ये देखिए मैं अगर फर्ज करें मैं इधर चाहती हूँ कि वो इसका ये आ जाए, तो मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर क्लिक करूंगी, ऑटो सम के ऊपर प्रेस करूंगी, ठीक है, और जैसे ही मैं इसको एंटर करूंगी, ये देखें seven forty eight, seven forty eight वो इस, वो इसका निकाल दिया असल में उसने, इसका ना ये जो है लाइन, इस, ये इस पूरी लाइन का सॉरी निकाल दिया। इसको हम वो करेंगे, हम यहीं पे रखेंगे ताकि वो इसका निकाल के दे हमें। इसको भी निकाल देगा, लेकिन हम यहाँ पे क्या करें, चलें ऐसे करके देखते हैं। यहाँ पे हम लगाते हैं और ऑटो सम करते हैं, ये देखें अभी जैसे ही मैं एंटर करूंगी 24199, इसी का उसने ऑटो सम निकाल दिया, क्योंकि वो सम था ना, तो इसी का उसने दोबारा इन सब चीज़ों का सम निकाल दिया। अगर मैं दोबारा इधर करती हूँ प्रेस और फिर ऑटो सम करते हैं, ठीक है, और फिर हम एंटर करते हैं। मैंने देखा ऊपर को किसी चीज़ को मैंने सिलेक्ट नहीं किया, ड्रैग करके नहीं सिलेक्ट किया, मैं सिर्फ एक ब्लॉक के ऊपर मैं, अ, उसको सिलेक्ट करती हूँ, ऑटो सम पे क्लिक करती हूँ। अब देखिए क्या होता है, फिर दोबारा आ गया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो इसके चीज को जिस जो कॉलम है वो खुद ही उसको आइडेंटिफाई कर लेता है, ठीक है, ऑटो सम, और उसको पता चल जाता है कि मैंने इसी रो इसी कॉलम को मैंने ऐड करना है, ऑटो सम करना है। तो वो खुद ब खुद ही, ऑटो सम का मतलब होता है खुद ब खुद ही उसको सम करना, ऑटो सम, तो वो उसका सम कर देता है ऑटो सम और निकाल के ये रख देता है। हमें यूं करके ड्रैग करने की जरूरत नहीं, जो कि हम इस फॉर्मूले से करते हैं। ये वाला जो फॉर्मूला है ना, ये इससे हम ड्रैग करते हैं, जो हम इज इक्वल टू सम और ये करते हैं, वो, वो तरी वो उससे नहीं करता, वो ऑटो सम इस तरह निकाल देता है ऑटो सम करके। ये देखें, ठीक है, ऑटो सम करके इस तरीके से निकाल लें। तो दोनों तरीके से हम सम को निकाल सकते हैं। अच्छा, अब ये तो हो गई, ये सेल्स का हो गया। तो अब ये मैंने आपको ये बता दी, ठीक है। इसको हम बॉर्डर बना देते हैं इसका। पहले हम इसको सिलेक्ट करेंगे, ये देखिए, इसको पहले हम ऐसे, हमने पहले इसको सिलेक्ट किया, अब हम जाएंगे ऊपर बॉर्डर्स पे और इधर हम लिखेंगे ऑल बॉर्डर्स को सिलेक्ट किया और ये ऑल बॉर्डर्स पे ये पूरा बॉर्डर आ जाएगा। अगर इसको मजीद मैंने इसको डार्क करना है, इसी टेबल को मैंने और मजीद डार्क बनाना है, सपोज ये देखिए, ये इसको अगर मैंने और डार्क बनाना है तो मैं क्या करूंगी, इसको हम ऐसे करेंगे, थिक बॉर्डर्स कर देते हैं, ठीक है, ये थिक आ जाएगा, ये थिक आ गए। अब देखें मजीद डार्क हो गए, बॉर्डर्स के डार्क हो गए। तो ये आज का मेरा लेक्चर है, ठीक है। इसमें हमने, मैंने आपको आ, दो चीज़ें बताई। पहले मैंने इसका आ, आपको बॉर्डर बनाना बताया, ठीक है। उसमें हमने मार्क्स निकाले थे, परसेंटेज निकाली थी फॉर्मूले के थ्रू। formula कौन सा लगाया था, यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको फॉर्मूले का पता चल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको परसेंटेज के फॉर्मूले का यहाँ से पता चल जाएगा कि कौन सा formula लगाया, ठीक है। अच्छा, और फिर हमने एक और दूसरा टेबल बनाया कंपनी का, एबीसी कंपनी सेल्स हमने देखी कि उसकी पर डे कितनी सेल है कंपनी की, जो कि ये प्रोडक्ट्स बनाती है, उन प्रोडक्ट्स की जो प्राइस है वो ये है, क्वांटिटी उनकी सेल हुई इतनी पर डे सेल हुई, तो उनको जब हमने प्राइस को मल्टीप्लाई किया क्वांटिटी से तो हमें पर डे सेल पता चल गई एक कंपनी की जो कि 24,190 रुपीस थी।
अच्छा, नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी कि रुपीस हम इधर कैसे लिखेंगे, ठीक है। वो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको नेक्स्ट अपने लेक्चर में बताऊंगी कि रुपीस कैसे लिखते हैं। तो जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।